आज हम बात करने वाले हैं आप अपने फ़ोन में साइड से बैक करने का बटन कैसे हटा सकते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। जैसा कि देख सकते हैं, फ़िलहाल हमारे फ़ोन में साइड से बैक करने का बटन काम कर रहा है। तो इसे हटाने के लिए सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आकर नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा होम स्क्रीन के नाम से एक ऑप्शन। होम स्क्रीन पर आप क्लिक करिए। होम स्क्रीन पर क्लिक करके एक ऑप्शन आएगा फुल स्क्रीन डिस्प्ले। अगर आपको फुल स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन नहीं मिलेगा तो आप क्लिक करिए सिस्टम नेविगेशन वाले ऑप्शन पर। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो आपको जब सेटिंग्स ओपन करके एक ये वाला ऑप्शन मिलेगा सर्च सेटिंग्स का, तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सर्च करिए सिस्टम नेविगेशन और ये सर्च करने के बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन आएगा सिस्टम नेविगेशन, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके ऐसा पेज आपके सामने आएगा। जैसा कि देख सकते हैं, हम होम स्क्रीन में से इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब देख सकते हैं सेम पेज आपके सामने आ चुका है। तो यहाँ पर आपका जेस्टर ऑप्शन सेलेक्ट होगा। तो एक जो ऑप्शन आएगा यहाँ पर बटन्स वाला, बटन्स पर क्लिक करिए। बटन्स पर क्लिक करके आपके फ़ोन में साइड से बैक करने वाला बटन हट जाएगा और यहाँ पर आपके नीचे के बटन्स आ चुके हैं। तो अब यहाँ पर बैक करने के लिए बैक बटन आ जाएगा नीचे, तो इस पर क्लिक करके अब आप बैक कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।